हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook SuperCoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं डेली करंट अफेयर पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे न्यूज को कवर जो कि आपके एसएससी, रेलवे, डिफेंस, स्टेट या फिर टीचिंग एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। कहते हैं ना दोस्तों, करेंगे एक नए दिन की शुरुआत एक नए जोश के साथ, जहां पे हम लोग करेंगे करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक जीके के भी सवाल। लेकिन शुरुआत करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग, और जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों के साथ क्या करेंगे, इस सेशन को शेयर कर देंगे सो that कि सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इस सेशन को जो है आगे बढ़ा सके। तो यस, सभी लोगों को गुड, गुड मॉर्निंग, बहुत भी भाई गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने ये रहा। Never run away from your problems because success is always disguised in challenges. दोस्तों कभी भी कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी इश्यूज आते हैं लाइफ में, तो उनसे भागना नहीं है, क्योंकि जो सक्सेस होती है ना वो उन्हीं प्रॉब्लम्स में छुपी होती है, बस आपको मेहनत करके उसको क्या फाइंड आउट करके निकालना होता है। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे। कब मिलते हैं? मंडे टू फ्राइडे सुबह छह बजे से सात बजे आप मेरे साथ यहाँ पर डेली जुड़ सकते हैं और कर सकते हैं डीसीए। डीसीए क्या है? Daily current affair. और फिर जुड़ सकते हैं सैटरडे को स्पेशल जीके क्लास के लिए, जहां पे हम लोग जुड़ते हैं छह बजे। तो आप मेरे साथ सैटरडे को भी जुड़ सकते हैं स्पेशल जीके क्लास के लिए, ठीक है। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे और आज जो है दोस्तों न्यू मंथ स्टार्ट है, फर्स्ट ऑफ नवंबर है, और फर्स्ट ऑफ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड वीगन डे। क्या सेलिब्रेट किया जाता है? वर्ल्ड वीगन डे सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये आपसे पूछा जा सकता है कि 1 नवंबर को जो है क्या सेलिब्रेट होता है, तो वर्ल्ड वीगन डे, ठीक है। इसी के साथ साथ आज ही के दिन सेलिब्रेट किया जाता है ऑल सेंट दिवस, ठीक है। जो भी दोस्तों संत होते हैं उनके दोस्तों सभी संतों का जो है दिन मनाया जाता है नवंबर फर्स्ट को, ठीक है। तो ऑल सेंट डे ये आपको ध्यान रखना है। उसके साथ साथ आपको याद रखना है आज ही के दिन कन्नड़ राज्योत्सव मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? कन्नड़ राज्योत्सव। और कन्नड़ राज्योत्सव ये हर साल 1 नवंबर को मनाया जाता है। इस उत्सव को कर्नाटका फॉर्मेशन डे भी कहते हैं या फिर कर्नाटका डे भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्नाटका फॉर्मेशन डे या फिर जो है कर्नाटका डे के नाम से भी जाना जाता है। क्या? कन्नड़ राज्योत्सव। और कर्नाटका की अगर बात आई है तो कर्नाटका के जो मुख्यमंत्री हैं, सीएम है, वो कौन है? सिद्धारमैया जी है। कौन है? सिद्धारमैया जी है, ये याद रखेंगे। और यहाँ के जो गवर्नर हैं, जो राज्यपाल हैं, वो कौन है?
थावर चंद गहलोत। कौन है? थावर चंद गहलोत है, ये याद रखना है, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बढ़ेंगे अगली स्लाइड की तरफ। और सभी लोग क्या करेंगे दोस्तों, उससे पहले अगर हम लोग आगे बढ़े, हम लोगों ने कल एक क्वेश्चन दिया था जिसका आंसर आपको करना था। क्वेश्चन ये था, who is known as the father of blue revolution in India? Bharat में नीली क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? हीरालाल जी हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? हीरालाल चौधरी जी हो जाएंगे। ऐसे बहुत सारे रेवोल्यूशन आए, ठीक है। और ब्लू रेवोल्यूशन किससे संबंधित था? फिशरीज से। किससे था? फिशरीज से, ठीक है, मछली पालन से संबंधित था, ये याद रखना है, ठीक है, ब्लू रेवोल्यूशन। इसी तरीके से आपने सुना होगा ग्रीन रेवोल्यूशन भी आया था, ग्रीन रेवोल्यूशन, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन के पितामह कौन कहलाते हैं? तो देखिए हमारे भारत में एम एस स्वामीनाथन जी कहलाते हैं। कौन? एम एस स्वामीनाथन भारत में पितामह मतलब फादर कहलाते हैं, ठीक है, किसके? ग्रीन रेवोल्यूशन के। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए व्हाइट रेवोल्यूशन के पितामह कौन कहलाते हैं, व्हाइट रेवोल्यूशन, तो इसके कहलाएंगे डॉक्टर वर्गीस कुरियन। कौन? वर्गीस कुरियन, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद अगर आपसे पूछा जाएगा कि पिंक रेवोल्यूशन के, किसके? पिंक रेवोल्यूशन या फिर ब्राउन रेवोल्यूशन के पितामह कौन कहलाते हैं, तो देखिए पिंक के कौन कहलाएंगे, तो पिंक के कहलाएंगे दुर्गेश पटेल जी। कौन? दुर्गेश पटेल जी कहलाएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। चलिए आगे बढ़े इसी के साथ, हाँ बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। अगला जो है स्लाइड आपकी स्क्रीन पर, लेकिन आगे बढ़ने से पहले सभी लोग फटाफट से यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है आप लोगों के लिए और आप लोग तैयार हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन के रिवीजन के लिए, सो that कि हमारे पुराने क्वेश्चन भी याद होते रहे। तो फटाफट से यस टाइप करेंगे। तो यस यस आ चुका है। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पहला क्वेश्चन है, which of the following group had agreed on code of conduct for companies developing advanced artificial intelligence system. निम्नलिखित में से कौन सा समूह जो है उन्नत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम विकसित करने वाली कंपनियों के लिए आचार संहिता पर सहमत हुआ है? तो वो क्या हो जाएगा? ब्रिक्स, एससीओ, जी सेवन, जी ट्वेंटी। तो क्या हो जाएगा? G seven countries correct answer होगा। क्या होगा? जी सेवन कंट्रीज यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। जी सेवन कंट्रीज का फॉर्मेशन कब हुआ था? तो 1975 में इसका फॉर्मेशन हुआ था, जिसमें ये दोस्तों सात कंट्री का एक समूह है। कितने? सेवन कंट्रीज का एक ये ग्रुप है और ये सारी की सारी डेवलप्ड कंट्री है, जैसे कि जापान, कौन हो गया? जापान, यूएसए, ठीक है, इटली, कौन? Italy, Canada, Canada, UK, Germany, और फ्रांस, ठीक है। तो ये सात कंट्रियों का ये ग्रुप है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, waste to art scrap to sculpture exhibition was held at which place. कह रहे हैं अपशिष्ट से कला, स्क्रैप से मूर्ति कला प्रदर्शनी किस स्थान पर आयोजित की गई थी? कोलकाता, मुंबई, न्यू दिल्ली और चेन्नई। कहां पे की गई थी? न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली, तो जो लोग न्यू दिल्ली कह रहे हैं उनका यहां पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? क्या हो जाएगा? न्यू दिल्ली। ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा? न्यू दिल्ली करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, which of the following person persons were crowned as the fastest athlete of the 37th national game. कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस व्यक्ति या फिर व्यक्तियों को सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल के सबसे तेज एथलीट का ताज पहनाया गया है? क्या वो वीके इलाकियादसन, एस एस स्नेहा या फिर परिणति नायक या फिर बोथ वन एंड टू? क्या होगा करेक्ट आंसर? सभी लोग बताएंगे। जी हाँ, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर होना चाहिए डी, बोथ वन एंड टू, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वीके इलाकियादसन और एस एस स्नेहा दोनों को ही जो है यहाँ पे fastest athlete of thirty seventh national game बताया गया, ठीक है। चलिए, India will conduct Kazind exercise with which of the following country. कह रहे हैं भारत निम्नलिखित में से किस देश के साथ जो है काजिंद अभ्यास आयोजित करेगा? क्या वो थाईलैंड है, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है या फिर तुर्कमेनिस्तान है? कजाकिस्तान, कजाकिस्तान, तो जो लोग कजाकिस्तान कह रहे हैं ऑप्शन नंबर टू, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कौन सी एक्सरसाइज है? काजिंद। काज से हो जाएगा कजाकिस्तान, इंद से होगा इंडिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which small finance bank is poised to amalgamate into AU Small Finance Bank, which is stated to take effect, uh, effect from February 1st, 2024? कौन सा लघु वित्त bank AU small finance bank से जो है सम्मिलित होने के लिए तैयार है, जो 1 फरवरी 2024 से प्रभावी होगा? AU small finance bank, Fincare small finance bank, Axis small finance bank या फिर HDFC small finance bank. Fincare, Fincare जो लोग ऑप्शन नंबर टू कह रहे हैं फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल, world stroke day 2023 is celebrated on which of the following day. कह रहे हैं विश्व स्ट्रोक दिवस जो है 2023 निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? 28 अक्टूबर, 27 अक्टूबर, 29 अक्टूबर या फिर 26 अक्टूबर। कब मनाते हैं? तो उनतीस, उनतीस जो लोग कह रहे हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को मनाया जाता है वर्ल्ड स्ट्रोक डे, ठीक है। तो ये याद रखना है। और जैसे कि हम लोगों ने बात की थी कि स्ट्रोक जो है होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो विश्व में अगर हम बात करें तो चार व्यक्तियों में से एक व्यक्ति को जो है स्ट्रोक होने का खतरा होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपके लिए रहा, who has topped the Fair Work India rating 2023 recently, ठीक है। हाल ही में दोस्तों फेयर वर्क इंडिया रेटिंग 2023 जो है जारी की गई है, उसमें कौन शीर्ष पर रहा है? क्या वो अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, बिग बास्केट और जेप्टो? कौन रहा है?
तो बिग बास्केट, बिग बास्केट जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर थ्री उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिग बास्केट यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Central Vigilance Commission observed Vigilance Awareness Week, what is it theme? ठीक है, कह रहे हैं कि केंद्रीय सतर्कता आयोग ने सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया है, इसका विषय क्या है? Say no to corruption, commit to the nation, say no to bribe, commit to the nation, don't do corruption, commit to the nation, या बोथ वन एंड टू। यहां पे कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, से नो टू करप्शन और commit to the nation correct answer हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। Option number one correct answer हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात करें सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर अभी कौन है, तो वो है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जी। क्या सभी लोग बताएंगे क्या प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जी हैं या फिर कोई और ही हैं? ठीक है, तो सभी लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है, Who was unanimously elected as chairperson of the 76th session of WHO, World Health Organization Regional Committee of South East Asia? कह रहे दक्षिण पूर्व एशिया की जो WHO क्षेत्रीय समिति के छिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में सर्वसम्मति से किसे चुना गया है? प्रीति पटेल, मनसुख मांडविया, राजेश भूषण और both one and two. Option number two कह रहे हैं मनसुख मांडविया जो कि हेल्थ मिनिस्टर है, health and family welfare minister, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। State Bank of India has signed whom as their brand ambassador recently October 2023। भारतीय स्टेट बैंक जो है उन्होंने हाल ही में किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? क्या वो जसप्रीत बुमराह हैं, एम एस धोनी हैं, उमेश यादव हैं और बोथ वन एंड टू? क्या होगा? यहाँ पे कह रहे हैं M S Dhoni captain cool जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, M S Dhoni is the correct answer, ठीक है। चलिए, और एसबीआई का फॉर्मेशन कब हुआ था? तो 1955 में इसका फॉर्मेशन हुआ था, ये ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन जिसका भी हम लोगों ने किया है रिवीजन, सो that कि हमारे पुराने क्वेश्चन भी याद होते रहे। लेकिन अब हम यहाँ पे देखेंगे top five news of the day, मतलब दिन के पांच वो मुख्य समाचार जो कि आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही, और आपको पता होना चाहिए कि आपके आसपास क्या चल रहा है। तो एक एक पॉइंट पे नजर डालते हैं और पहला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए जो यूपी के मुख्यमंत्री हैं आदित्य योगीनाथ जी, उन्होंने अभी इनॉग्रेट किया है दोस्तों दक्षिण, अगर हम बात करें दक्षिण पश्चिम एशियाज लार्जेस्ट बेवरेज प्लांट, ठीक है। तो दोस्तों साउथ वेस्ट एशिया का सबसे बड़ा बेवरेज प्लांट का जो है यहाँ पे उद्घाटन किया गया है, इनॉग्रेशन किया गया है, और वो कहाँ पे किया गया है? अमेठी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अमेठी में दोस्तों अब तक का सबसे बड़ा जो है बेवरेज प्लांट बन गया है इन साउथ वेस्ट एशिया, ठीक है, ये याद रखिएगा। और ये किसने इसका इनॉग्रेट किया है? तो मुख्यमंत्री जो है यूपी के आदित्य योगीनाथ, उन्होंने किया है इसको, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो आपसे पूछा जाएगा कि सबसे बड़ा जो है beverage plant south west Asia में जो है वो कहाँ पर है, तो आप कहोगे अमेठी में।
अगला जो है पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए लियोनेल मेसी, लियोनेल मेसी जो है उन्होंने रिकॉर्ड बना दिया है क्योंकि वो फिर से जीत चुके हैं बैलन डी'ओर अवार्ड, और ये उनका दोस्तों आठवां बैलन डी'ओर अवार्ड होगा जिसकी वजह से ये रिकॉर्ड बन चुका है। तो लियोनेल मेसी एक फेमस प्लेयर है, फुटबॉल फुटबॉलर है ये, और ही clinches record extending eighth Ballon d'Or award. कौन सा? आठवां बैलन डी'ओर अवार्ड जो है इन्होंने जीत लिया है, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अच्छा, सभी लोग कमेंट करके बताइएगा पहला होमवर्क, यहाँ पे मैं आपको फर्स्ट होमवर्क देना चाहूंगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा आफ्टर the class कि किस फीमेल फीमेल खिलाड़ी को मिला है बैलन डी'ओर अवार्ड इस बार का, ठीक है। फीमेल खिलाड़ी का आपको नाम बताना है इस बार का। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। फॉर्मर प्रेसिडेंट जो है रामनाथ कोविंद, ठीक है, पहले दोस्तों जो प्रेसिडेंट रहे थे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने जो है अभी डिलीवर किया है आकाशवाणी, क्या? Akashvani prestigious annual Sardar Patel memorial lecture, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो आपसे पूछा जाएगा कि अभी हाल ही में दोस्तों किसने जो है डिलीवर किया है Akashvani prestigious annual Sardar Patel memorial lecture, तो वो किसने किया है? तो फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने किया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपकी स्क्रीन पर ये रहा पॉइंट, रोड एक्सीडेंट। देखिए रोड एक्सीडेंट क्लेम्ड ओवर, अभी हाल ही में दोस्तों जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री है उन्होंने एक रिपोर्ट जारी की थी, उसमें यह बताया गया है जो सड़क दोस्तों हमारे एक्सीडेंट होते हैं, ठीक है, उसमें जो है 1.68 लाख लाइफ जो है दोस्तों क्या हुई है यहाँ पे इफेक्ट हुई, कितनी? 1.68 लाइफ। और कितने लोग इंजर्ड हुए हैं, ठीक है, एक्सीडेंट क्लेम्ड हुए हैं 1.68 और इंजर्ड हुए हैं 4.43 lakh people in India 2022, ठीक है। 2022 की रिपोर्ट अभी हाल ही में पेश की गई थी ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के द्वारा। इनमें आप देख सकते हो कितने लोगों के एक्सीडेंट हुए, 1.68 लाख लाइफ जिन्होंने अपनी जिंदगी खो दी। और जो है दोस्तों यहाँ पे इंजर्ड कितने लोग हुए, 4.43 lakh, which is very big in number. अभी देखिए धीरे धीरे कम हो रहा है, बट अभी भी ये बहुत बड़ा नंबर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए global declaration for river dolphin, यहाँ पे देखिए अभी रिवर डॉल्फिन के लिए यहाँ पे ग्लोबल डिक्लेरेशन किया गया है। क्यों? क्योंकि दोस्तों आपको पता है जो हमारे भारत की aquatic animal, national aquatic animal कौन सा है? डॉल्फिन है। अब वो धीरे धीरे क्या होते जा रहे हैं, विलुप्त होते जा रहे हैं। तो ये किया जा रहा है कि किस तरीके से डॉल्फिन को हम लोग जो है यहाँ पे बचा सकते हैं और उनके इकोसिस्टम को बचा सकते हैं, इसलिए यहाँ पे ग्लोबल डिक्लेरेशन किया गया है फॉर रिवर डॉल्फिन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो दोस्तों हमारे थे क्या top five news of the day. अब हम लोग यहाँ पे नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। आप लोगों ने देखा होगा अखबारों में हेडलाइन जो है बोल्ड में मेंशन होते हैं और ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, खासकर एसएससी, रेलवे और डिफेंस एग्जाम में इन हेडलाइन से पूछे जाते हैं। तो एक एक हेडलाइन को बारीकी से देखिएगा क्योंकि इन्हीं हेडलाइन पर हम लोग लास्ट में करेंगे क्विज और देखेंगे कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है।
तो पहला हेडलाइन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। देखिए सीएम योगीनाथ जो हैं, मतलब आदित्य योगीनाथ, उन्होंने अमेठी में, कहां पर? अमेठी में दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र, मतलब बेवरेज, क्या पेय संयंत्र का जो है उद्घाटन किया है। किसने किया है? सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने किया है। ठीक है, तो याद रखेंगे CM Yogi inaugurates South West Asia's largest beverage plant in Amethi. अगला हेडलाइन आपके लिए, लियोनल मेसी, लियोनल मेसी ने जो है रिकॉर्ड जो है आठवां जो है बनाया है, उन्होंने जीत लिया है बैलेंडियर अवार्ड, आठवां बैलेंडियर अवार्ड, और उसके तहत जो है दोस्तों उनका एक रिकॉर्ड बन गया है। सभी लोग बताएंगे इन महिला का नाम क्या है, जो मैंने आपसे पूछा था होमवर्क में कि कौन सी फीमेल है जिनको जो है बैलेंडियर अवार्ड मिला है इस साल। ठीक है, तो Lionel Messi clinches record extending eight Ballon d'Or award. ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ अगला जो हेडलाइन है, नदी डॉल्फिन के लिए जो है वैश्विक घोषणा। जैसा कि मैंने आपको कहा है कि हमारे भारत का जो है दोस्तों एक्वेटिक नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन सा है, तो वो है डॉल्फिन, और उसको बचाने के लिए क्या किया जा रहा है कि यहाँ पे ग्लोबल डिक्लेरेशन किया गया है रिवर डॉल्फिन, सो that कि उसके इकोसिस्टम और जो है डॉल्फिन को बचाया जा सके। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला जो है पूर्व राष्ट्रपति जो है रामनाथ कोविंद जी, कौन? रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने आकाशवाणी की प्रतिष्ठित वार्षिक सरदार पटेल स्मृति व्याख्यान जो है दी है। ठीक है, आपको पता है कल 31 अक्टूबर था और 31 अक्टूबर को मनाया जाता है क्या? यूनिटी डे। तो उसी दिन पे जो है दोस्तों हमारे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने जो है प्रतिष्ठित वार्षिक सरदार पटेल स्मृति व्याख्यान दिया है आकाशवाणी में। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सरदार पटेल मेमोरियल लेक्चर 2023 यहाँ पे मंगलवार 31 अक्टूबर 2023 को रात्रि 9:30 प्रसारित किया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपके लिए ये रहा हेडलाइन, भारत ने रियाद, रियाद के इनफ्लेवर एक्सपो में मंडप का अनावरण किया है। सऊदी अरब के साथ खाद्य सुरक्षा संबंधों को मजबूत करना चाहते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि बताइए भारत जो है किनके साथ जो है अपने खाद्य सुरक्षा संबंधों को मजबूत करना चाहता है, तो वो सऊदी अरब के साथ करना चाहता है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो अगर हम देखते हैं इंग्लिश वाले पार्ट में, India unveils pavilion at Riyadh in flavour expo seeks to strengthen food security ties with Saudi Arabia. ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला हेडलाइन, राष्ट्रीय खेल। अभी देखिए राष्ट्रीय खेल चल रहे थे, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल, उसमें ज्योति याराजी, कौन? ज्योति याराजी, जो कि दोस्तों किससे है? 100 मीटर दोस्तों जो है यहाँ पे हर्डल रेस है, 100 मीटर हर्डल रेस से ये दोस्तों संबंधित है, ये आपको ध्यान रखना है। उन्होंने रिकॉर्ड बना दिया है, यहाँ पे याद रखिएगा 100 मीटर बाधा दौड़ में। ठीक है, बाधा दौड़ मतलब हर्डल रेस में। ठीक है, और जीत लिया है गोल्ड मेडल, मतलब स्वर्ण पदक जीत लिया है। तो याद रखेंगे national games, Jyothi Yarraji clinches 100 metre hurdles को जो है गोल्ड। ठीक है, 100 मीटर जो बाधा रेस में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, किसने? ज्योति याराजी ने।
और याद रखना है ये, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा ज्योति याराजी किस खेल से संबंधित है, तो 100 मीटर जो है यहाँ पे बाधा दौड़ से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है हेडलाइन सुपर फैन। देखिए सुपर फैन के अभी देखिए आपको पता है हर एक देश से कोई ना कोई एक सुपर फैन होता है, जैसे हमारे यहाँ पे एक सचिन तेंदुलकर जी के फैन हैं, ठीक है। उसी तरीके से आपने पाकिस्तान के भी एक देखा होगा, उसी तरीके से एक श्रीलंका के भी एक बहुत बड़े फैन थे थे मेरा कहने का मतलब इसलिए है क्योंकि उनका निधन हो गया है, तो आप ध्यान रखेंगे सुपर फैन के निधन के बाद श्रीलंकाई दिग्गजों ने अंकल पर्सी, क्या नाम था इनका, पर्सी, ठीक है, तो अंकल पर्सी इनको नाम से जाना जाता था, उनको श्रद्धांजलि दी है और उनकी आप तस्वीर देख सकते हैं। जहां पर भी श्रीलंका के मैच हुआ करते हैं वो वहां पर देखे देखा जाया करते थे, लेकिन अभी उनका हाल ही में निधन हो गया है और सारे जो मेंबर हैं टीम मेंबर, उन्होंने जो है इनको श्रद्धांजलि दी है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो Sri Lanka legend pay tribute to Uncle Percy after demise of super fan, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगला जो है हेडलाइन, जम्मू कश्मीर के एलजी जो है, एलजी मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है मनोज सिन्हा जी, कौन है मनोज सिन्हा, उन्होंने श्रीनगर में जो है सड़सठवें राष्ट्रीय खेल को जो है उद्घाटन किया है, खेलों को उद्घाटन किया है। कहाँ पे? श्रीनगर में। कौन सा संस्करण है? तो सड़सठवां है, ठीक है, तो याद रखिएगा सड़सठवां राष्ट्रीय स्कूल खेल, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जी, उन्होंने inaugurated sixty seventh national school game in Srinagar, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा सड़सठवां जो है राष्ट्रीय स्कूल खेल खेल जो है खेल उनको उद्घाटन किसने किया है, तो आप कहोगे मनोज सिन्हा जी ने। कहाँ पे किया है? तो ये श्रीनगर में किया है। कहाँ पे? श्रीनगर में, ठीक है। कौन सा संस्करण है? सड़सठवां, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश के जो वित्त मंत्री खन्ना जो हैं, खन्ना जी जीएसटी दर युक्तिकरण पैनल के संयोजक हो सकते हैं। जीएसटी क्या है? जीएसटी मतलब है यहाँ पे वस्तु सेवा कर, ठीक है, मतलब गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ठीक है, तो याद रखेंगे। Uttar Pradesh finance minister Khanna likely to be convener of the GST rate rationalisation panel, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है हेडलाइन, परिवहन मंत्रालय की अभी हाल ही में रिपोर्ट जारी की गई थी, उसमें बताया गया है 2022 की जो रिपोर्ट है उसमें भारत में सड़क दुर्घटनाएं जो हैं वो एक दशमलव छह आठ लाख जो है से अधिक लोगों की जान गई है। कितने? 1.68 लोग लोगों की तो जो है लाइफ चली गई है, ठीक है। और जो है चार दशमलव चार तीन लाख लोग जो है घायल हुए। कितने? 4.43 जो है पीपल क्या हो गए हैं, ये घायल हो गए हैं, ठीक है, इंजर्ड हुए हैं, ठीक है। इतने लोगों की लाइफ चली गई है, इतने लोग जो है घायल हुए हैं। इसलिए कहा जाता है दोस्तों कभी भी जल्दबाजी मत करिए, क्योंकि आपने देखा होगा ट्रैफिक सिग्नल जब होता है तो लोग जब पाँच सेकंड तीन सेकंड बैठता है उससे पहले ही लोग स्टार्ट कर देते हैं चलना। तो इट्स बेटर कि आप एक मिनट लेट पहुंचोगे जहां पर भी जा रहे हो, अन्यथा वो जो है आप नाम के सामने ही लेट लग जाएगा। एक मिनट लेट होना I guess अच्छा है कि नेम के सामने लेट लग जाए, वो दोस्तों अच्छा नहीं होगा, है ना, ये अच्छा नहीं होगा, इसलिए थोड़ा सा हमें रुक के चलना चाहिए, ठीक है। Road accident claimed over 1.68 lakh lives, injured 4.43 lakh people in India 2022, transport ministry report ऐसा बताती है। आगे बात करते हैं, देखिए अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन, देखिए सौर गठबंधन मतलब आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस जिसको हम लोग कहते हैं, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा का छठवां सत्र जो हुआ है वो कहां पर हुआ है? नई दिल्ली में। कहां पे? नई दिल्ली में, ठीक है। तो याद रखेंगे कौन सा सत्र है, तो छठवां सत्र, ठीक है। अच्छा ये याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? गुरुग्राम में। कहां पे है? गुरुग्राम में जो है इसका हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, ठीक है। किसका? आईएसए का, इंटरनेशनल सोलर अलियांस का, ठीक है। तो six session of International Solar Alliance Assembly gets underway in New Delhi. आगे बढ़ते हैं, अगला जो है चौवनवे I F I F F I sorry I F F I International Film Festival of India जिसको हम लोग कहते हैं, गोवा के लिए अंतरराष्ट्रीय जूरी की जो है घोषणा की गई है, ठीक है। अभी हाल ही में दोस्तों अंतरराष्ट्रीय international jury announced for fifty fourth IFFI, ठीक है। इफी मतलब International Film Festival of India जो कि गोवा में होने वाला है, उसके लिए जूरी जो है अभी अनाउंस किए गए हैं। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों ये कब होगा? ये नवंबर 20 से 28 में होगा, और जहां पर अभी हाल ही में जूरी की जो है घोषणा की गई है। चलिए तो दोस्तों ये थे हमारे इंपॉर्टेंट हेडलाइन, लेकिन इन हेडलाइन पर किस प्रकार के पूछे जाएंगे सवाल उसको करेंगे हम लोग क्विज के फॉर्म में। लेकिन उससे पहले बताएंगे हाउ इज द जोश, जिससे मुझे ये पता चल जाए भाई सभी लोग यस टाइप करके बताएंगे, जिससे पता चलेगा कि आप लोगों ने बारीकी से हेडलाइन देखा है और अब आप लोग तैयार हैं यहाँ पे क्विज के लिए। फटाफट से एक बार हाई हाई हाई। तो पहले क्वेश्चन के साथ बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले जिन्होंने लाइक और शेयर नहीं किया है फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, at which place CM Yogi inaugurates South West Asia largest beverage plant. कह रहे हैं सीएम योगी आदित्यनाथ जो हैं उन्होंने किस स्थान पर दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन किया है? कानपुर, अमेठी, लखनऊ और झांसी। क्या होगा करेक्ट आंसर?
अमेठी, अमेठी कह रहे हैं, जो लोग अमेठी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number two correct answer होगा। क्या होगा? Option number two Amethi is the correct answer, ये ध्यान रखना है। थोड़ा डिटेल में चलते हैं तो देखिए अभी हाल ही में जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं आदित्य योगीनाथ जी, उन्होंने अमेठी के दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय पदार्थ संयंत्र का जो है उद्घाटन किया है। ठीक है, यह संयंत्र क्षेत्र में निवेश और रोजगार का जो है जरिया बनेगा। ठीक है, लोगों को रोजगार मिलेगा। ठीक है, उसके साथ ही दोस्तों इस, इस पहल से स्थानीय आईटीआई और पॉलिटेक्निक छात्रों को फायदा मिलेगा। ठीक है, जो भी आईटीआई और पॉलिटेक्निक के जो स्टूडेंट्स होंगे उनको भी इससे दोस्तों फायदा मिलेगा। ठीक है, यह प्लांट जो है लधानी ग्रुप, कौन से ग्रुप? लधानी ग्रुप के विवेक लधानी द्वारा जो है स्थापित किया गया है, जो दक्षिण पश्चिम एशिया में कोको कोला का सबसे बड़ा जो है यहाँ पे क्या है, बाटलर है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो योगी आदित्य जी ने जो है सबसे बड़े दक्षिण पश्चिम एशिया का सबसे बड़ा बेवरेज जो है उसका उद्घाटन किया है। और यहाँ पे बात हो रही है किसकी, सीएम योगीनाथ जी की। ठीक है, तो सवाल यही बनता है सबसे पहले कि आखिर ये कहाँ के जो है मुख्यमंत्री, मतलब जो है सीएम है, चीफ मिनिस्टर, तो ये है यूपी, उत्तर प्रदेश के, ये ध्यान रखेगा। तो गवर्नर कौन है यूपी के, तो गवर्नर आपको याद रखना है आनंदीबेन पटेल। कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं, ये याद रखेंगे। अच्छा, या अगर हम बात करें योगीनाथ जी जो है वो न्यूज़ में भी रहे थे, क्योंकि इनके ऊपर एक किताब भी लिखी गई थी 2023 में, एक किताब लिखी गई, बुक लिखा गया जिसका नाम है अजय टू आदित्य योगीनाथ। अजय टू आदित्य योगीनाथ, इनके ऊपर एक किताब लिखी गई है। और ये किसके द्वारा लिखी गई है? शांतनु जी के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई है? शांतनु जी के द्वारा लिखी गई है, ये आपको ध्यान रखना है। आखिर अजय टू आदित्य योगीनाथ क्यों लिखा? क्योंकि योगीनाथ जी का रियल नेम क्या है? अजय बिष्ट। क्या है? अजय बिष्ट इनका रियल नेम है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, यूपी की कैपिटल क्या है? यूपी की कैपिटल है लखनऊ। क्या है? लखनऊ है, ध्यान रखिएगा। और लखनऊ की अगर हम बात करें, इसको नवाब सिटी कहा जाता है, नवाबों का शहर कहा जाता है। क्या? सिटी ऑफ नवाब, क्या कहते हैं? सिटी ऑफ नवाब कहा जाता है। बहुत तहजीब होती है लखनऊ वालों में, अगर आप उनसे बात करेंगे ना, बड़े अच्छे से बात करते हैं। कौन है आप लोगों में से लखनऊ से, जरूर बताइएगा। लखनऊ अच्छा कौन सी नदी के किनारे है? कई बार ये सवाल पूछा जाता है स्टैटिक जीके का, तो ये गोमती नदी के किनारे है। किसके? गोमती रिवर के किनारे है, ये भी ध्यान रखिए। कौन से? गोमती रिवर के किनारे। यूपी जो है दोस्तों हमेशा से न्यूज में रहा है। और लखनऊ में अभी आपको याद होगा यहाँ पे वर्ल्ड कप भी हुआ था अभी हाल ही में, है ना। किसका मैच हुआ था? इंडिया इंग्लैंड का हुआ था क्या? कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और यूपी जो है 2023 में दो प्रोडक्ट को है जीआई टैग दिया गया। जीआई टैग किसको दिया गया था? तो एक तो बनारसी पान को, किसको? बनारसी पान को, और लंगड़ा मैंगो को, किसको? लंगड़ा मैंगो को, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़े।
अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, which of the following football player clinch record extending 8 Ballon d'Or award in October 2023। देखिए निम्नलिखित में से किस फुटबॉल खिलाड़ी ने अक्टूबर 2023 में रिकॉर्ड आठवां बैलन डी'ओर जो है पुरस्कार जीता है? क्या वो अर्लिंग हैलैंड है, लियोनेल मेसी है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो है और नेमार है? कौन है? तो मैसी जो लोग कह रहे हैं लियोनेल मेसी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लियोनेल मेसी ने जो है इस बार बैलन डी'ओर अवार्ड जीत लिया है और ये उनका आठवां बैलन डी'ओर अवार्ड है और जिसके तहत उनका जो है ये रिकॉर्ड बन चुका है, ठीक है। तो ये कौन है? Lionel Messi. कौन सी दोस्तों देश से ये पार्टिसिपेट करते हैं? तो अर्जेंटीना दोस्तों से पार्टिसिपेट करते हैं, अर्जेंटीना, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए डिटेल में चलते हैं। तो अभी देखिए हाल ही में जो है छत्तीसवें वार्षिक मैसी, सॉरी छत्तीस वर्षीय थर्टी सिक्स ईयर के जो मैसी हैं लियोनेल मेसी, उन्होंको पेरिस के जो है थिएटर do चैटलेट में अपना आठवां बैलन डी'ओर पुरस्कार मिला है, ठीक है। और मैसी ने जो है यह अर्जेंटीना के दिवंगत दिग्गज डिएगो माराडोना को समर्पित किया है, ठीक है। आपको पता है माराडोना जो है दोस्तों वो खिलाड़ी थे, उनको जो है ये अवार्ड उन्होंने समर्पित किया है। और मैसी जो है 36 साल के हैं और उन्होंने 2009 में अपना पहला बैलन डी'ओर जीता था, ठीक है। देखिए 36 ईयर में बहुत ज़्यादा इन्होंने चीज़ें की हैं, ठीक है। और 2009 में इनका पहला बैलन डी'ओर अवार्ड था और 2023 चल रहा है, तो लगभग 14 सालों में इनका ये आठवां बैलन डी'ओर है, विच इज मतलब एक बड़ा एक अचीवमेंट है इनके लिए, ठीक है। और 8 के साथ वह अब अपने पुराने प्रतिद्वंदी क्रिस्टियानो रोनाल्डो से 3 आगे हो चुके हैं, 3 बैलन डी'ओर आगे हो चुके हैं, मतलब इनके पास 8 है तो उनके पास 5 है, ठीक है। जो पुरस्कार के इतिहास में अगले सबसे सम्मानित खिलाड़ी हैं जो है एटेना बोनमाटी। लीजिए दोस्तों, जो हम बात कर रहे थे एटेना बोनमाटी जो कि एक महिला है, उनको जो है महिलाओं में बैलन डी'ओर अवार्ड दिया गया है। क्या नाम है? एटेना बोनमाटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट नेम हो जाएगा क्योंकि फीमेल से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि बताइए अक्टूबर 2023 में कौन सी महिला को बैलन डी'ओर अवार्ड दिया गया है, तो उनका नाम है एटेना बोनमाटी, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं अगले आ, सवाल पे। अगला सवाल, what is the primary motivation for the global declaration for river dolphin initiative? नदी डॉल्फिन पहल जो है उसके लिए वैश्विक घोषणा का प्राथमिक प्रेरणा क्या है? To increase tourism related to river dolphins, या to protect river dolphins and their ecosystem, to developed new technologies for river conservation, या फिर to promote river dolphin captivity for research purposes.
कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए, बी ऑप्शन। तो जो लोग यहां पर बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। To protect river dolphin and their ecosystem, नदी डॉल्फिन और जो उनके पारिस्थितिकी तंत्र है मतलब इकोसिस्टम है उसकी जो है क्या की जा सके, रक्षा की जा सके, ठीक है, ये याद रखेगा। और हमारे भारत का जो है नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन है, रिवर गंगा में जो रहने वाली डॉल्फिन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा डिटेल में अगर हम बात करते हैं तो देखिए, अगर हम बात करें विश्व विश्व की नदी डॉल्फिन की जो है छह जीवित प्रजातियों प्रजातियों की रक्षा के लिए जो है महत्वपूर्ण कदम में जो है ग्यारह एशियाई और दक्षिण अमेरिकी देशों ने जो है नदी डॉल्फिन के लिए एक अभूतपूर्व वैश्विक घोषणा की है और उस पर हस्ताक्षर किए हैं। नदी डॉल्फिन दुनिया की कुछ महानतम नदी प्रणालियों में शीर्ष परभक्षी और जो है नदी के स्वास्थ्य के महत्वपूर्ण संकेतक हैं। यह पहल दशकों से नदी डॉल्फिन की आबादी को चिंताजनक गिरावट के बाद आई है। देखिए आपको पता है जो पॉपुलेशन ऑफ डॉल्फिन है वो कंटिन्यूसली गिरती चली जा रही है और इधर पे अगर हम बात करें कि हमारे इकोसिस्टम में कोई भी चीज़ तो अचानक से डिक्रीज होने लगती है तो वो हमारे इकोसिस्टम को भी जो है इम्पैक्ट डालती है। तो यहाँ पे एक डॉल्फिन को बचाने की तब यहाँ पे थोड़ा सा लोगों को चिंता हुई और अब जो है बचाने की बात कर रहे हैं, जिसमें मछली पकड़ने की अस्थिति प्रथाओं, प्रदूषण, निवास स्थान की जो है हानि और यहाँ तक कि जलवायु परिवर्तन के प्रभाव सहित विभिन्न खतरों के कारण 1980 के दशक से संख्या में तिहत्तर प्रतिशत की गिरावट आ गई है। आपको पता होना चाहिए 1980 में अगर हम मान के चलते हैं कि यहाँ पे 80 परसेंट मतलब 100 परसेंट थे, अब यहाँ पे 33 परसेंट ही बचे, मतलब क्योंकि तिहत्तर प्रतिशत जो है गिरावट हो चुकी है। 100 डॉल्फिन रहे होंगे 1980 में, अब 33 ही बचे हैं, एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है। घोषणा का उद्देश्य जो है सहयोगात्मक प्रयासों के माध्यम से सबसे कमजोर नदी डॉल्फिन आबादी से गिरावट को रोकना और उसको बढ़ाना है। जो अभी कंटिन्यूअसली गिरती जा रही है पॉपुलेशन ऑफ डॉल्फिन, ठीक है, उसको क्या है थोड़ा सा इंक्रीज करना और उसका जो इकोसिस्टम ये बचाना इसका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है, ये याद रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे। अगला जो है, who has delivered Akashvani prestigious annual Sardar Patel memorial lecture. Akashvani का प्रतिष्ठित वार्षिक सरदार पटेल मेमोरियल जो है व्याख्यान किसने दिया है? क्या वो अमित शाह हैं, द्रौपदी मुर्मू हैं, नरेंद्र मोदी हैं और रामनाथ कोविंद हैं? रामनाथ कोविंद, रामनाथ कोविंद जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। फॉर्मर प्रेसिडेंट, पूर्व राष्ट्रपति जो है रामनाथ कोविंद, वो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। तो हाल ही में आकाशवाणी सरदार पटेल मेमोरियल व्याख्यान का जो है अपना वार्षिक प्रतिष्ठित संस्करण जो है यहाँ पे प्र, प्रसारित करे किया है। इस साल का संबोधन जो है पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद देंगे, ठीक है। आकाशवाणी द्वारा सरदार पटेल मेमोरियल लेक्चर का आयोजन सरदार वल्लभ भाई पटेल की याद में किया जाता है और उनका दोस्तों याद 31 अक्टूबर को आपको पता है 31 अक्टूबर 1875 को उनका जन्म हुआ था, इसलिए दोस्तों हर साल ये ये आकाशवाणी में प्रस्तुत किया प्रसारित किया जाता है, ठीक है।
जो एक महान दूरदर्शी थे जिनके मन में राष्ट्रीय एकता सबसे ऊपर थी, ठीक है। और इसलिए दोस्तों एकता दिवस मनाया जाता है, यूनिटी डे, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे प्रोविंसेस को जोड़ा था और वो हमेशा से चाहते थे कि सब एक होकर रहे, राइट, ये याद रखिएगा। और यह 1955 से एक सम्मानित परंपरा रही है जिसमें C Rajagopalachari, doctor Zakir Hussain, Morarji Desai, doctor APJ Abdul Kalam, Jayant Narlikar, M S Swaminathan, Arun Jaitley, Ajit Doval और एस जयशंकर जैसी प्रतिष्ठित हस्तियां शामिल रही हैं। यह प्रतिष्ठित जो है स्मारक व्याख्यान भारत और इसकी सामाजिक आर्थिक प्रगति पर व्यापक विषयों पर आधारित है। सरदार पटेल की जयंती को राष्ट्रीय एकता दिवस के नाम पर नाम से भी जाना जाता है, जो कि हर साल 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। 31 अक्टूबर को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि उनका जन्म जो है 31 अक्टूबर 1875 को हुआ था और निधन 15 दिसंबर 1950 को हुआ था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का। और उनको लौह पुरुष और बिस्मारक कहा जाता था भारत का, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, in which country is the In Flavour Expo 2023 is being held? In Flavour Expo 2023 किस देश में आयोजित किया जा रहा है? क्या ये इंडिया में हो रहा है, सऊदी अरेबिया, यूएस या फिर यूएई? यहां पे कह रहे सर यूएई होना चाहिए, कई लोग कह रहे हैं सर सऊदी अरेबिया। दो ऑप्शन में कंफ्यूजन है, लेकिन करेक्ट तो एक ही ऑप्शन होगा और करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी होगा, सऊदी अरेबिया, क्योंकि हमने रियाद की बात की थी और आपको पता होना चाहिए, और वहां पे हमने बात किया था कि जो है सऊदी अरेबिया करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो भारत और सऊदी अरब के बीच जो है द्विपक्षीय व्यापार संबंधों को मजबूत करने को दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम जो है राजदूत डॉक्टर सोहेल खान, कौन है एम्बेसडर? डॉक्टर सोहेल खान ने रियाद में इन फ्लेवर एक्सपो के बैनर तले जो है आयोजित बी टू बी खाद्य प्रदर्शनी में आधा जो है आधिकारिक तौर पर भारत मंडप जो है खोला है, ठीक है। यह आयोजन जो है federation of India export sorry export organisation की सुविधा के आयोजित किया जा रहा है। इन फ्लेवर एक्सपो में भारतीय मंडप में 20 से अधिक भारतीय प्रदर्शकों की भागीदारी देखी गई है, जिसमें जो है प्रत्येक सऊदी अरब के बढ़ते खाद्य बाजार द्वारा प्रस्तुत विशाल अवसरों का पता लगाना जो है इसमें पता लगाने के लिए उत्सुक है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, ये सऊदी अरब में पहला सरकार समर्थी जो है एफ एंड बी कार्यक्रम है, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगला question, which of the following women clinched 100 metre hurdle gold in 37th national game? कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस महिला ने सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में 100 मीटर बाधा दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है? क्या वो ज्योति यराजी हैं, आभा खातुआ हैं, मुनिता प्रजापति हैं और प्रियंका गोस्वामी हैं?
यहां पर ए ऑप्शन ए ऑप्शन कह रहे हैं, तो जो लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं ज्योति याराजी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए सवाल एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, अगर करंट अफेयर से पूछना होगा तो वो कहेंगे कि सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में जो है 100 मीटर बाधा दौड़ में किसने स्वर्ण पदक जीता है, तो ज्योति याराजी ने जीता है। या फिर पूछा जाएगा कि ज्योति याराजी ने सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में 100 मीटर बाधा जो है दौड़ में कौन सा पदक जीता है, तो आप कहोगे गोल्ड मेडल जीता है। या फिर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा ज्योति याराजी ने सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में जो है स्वर्ण पदक जीता है, वो किस खेल में, तो 100 मीटर हर्डल में। या फिर पूछा जाएगा ज्योति याराजी किससे संबंधित है, किस खेल से संबंधित है, ये स्टैटिक जीके में पूछा जाएगा, तो 100 मीटर हर्डल। देखिए एक ही क्वेश्चन है, बस पूछने का तरीका अलग अलग है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन को कितनी तरीके से मोल्ड किया जा सकता है उसको भी थोड़ा सा ध्यान देते हुए चलिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। तो अभी देखिए अगर हम बात करें हांगझोउ एशिया खेलों में खेलों की रजत पदक विजेता, अभी देखिए हांगझोउ में हुए थे अपने कौन से एशियन गेम हुए थे, तो ज्योति याराजी ने वहां पे क्या जीता था, रजत पदक जीता था, रजत मतलब सिल्वर मेडल जीता था, ठीक है। लेकिन अभी सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल चल रहे हैं और इसमें जो है दोस्तों ज्योति याराजी जी ने कौन सा मेडल जीता है, स्वर्ण पदक जीता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो वही यहाँ पे लिखा है रजत पदक विजेता ज्योति याराजी और तेजस जो है सिर से एथलीट प्रतियोगिताओं में 100 मीटर और 110 मीटर बाधा दौड़ में स्वर्ण पदक जीतकर राष्ट्रीय खेलों के रिकॉर्ड तोड़ दिए इन्होंने, ठीक है। और 20 किलोमीटर पैदल चाल में जो है प्रियंका गोस्वामी, कौन, प्रियंका गोस्वामी ने जो है एक छत्तीस एक घंटे छत्तीस मिनट और पैंतीस सेकंड में जो है स्पर्धा में आ, पूरी करके गेम्स रिकॉर्ड को बेहतर किया है। उन्होंने कांस्य पदक जीतने वाली मुनीता प्रजापति का रिकॉर्ड तोड़ा है। किसने, प्रियंका गोस्वामी ने। और पुरुष वर्ग में अगर हम बात करें तो तमिलनाडु के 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 अविनाश, कौन, के के अविनाश जो हैं उन्होंने हरियाणा के विक्रांत पंचाल से आगे रहते हुए स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है, पुरुष वर्ग में अगर हम बात कर रहे हैं। और महाराष्ट्र की जो आभा खातुआ है, आभा खातुआ, उन्होंने महिलाओं के शॉटपुट में 17.09 मीटर के साथ स्वर्ण पदक जीता है, जबकि केरल के मोहम्मद अनीस, मोहम्मद अनीस जो है लंबी कूद में 8.15 मीटर के साथ स्वर्ण पदक जीते हैं। तो सीधी सी बात है, अलग-अलग जो खिलाड़ी हैं अलग-अलग पदक जीते हैं अलग-अलग खेलों में, तो उनके बारे में यहाँ पर आपको डिटेल में दिया गया है, ठीक है। और पुरुषों की 20 किलोमीटर पैदल चाल में जो है उत्तराखंड के सूरज पवार ने 1 घंटे 27 मिनट 43 सेकंड में जो है समय लेकर जो है स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। आगे बढ़े तो ज्योति याराजी किस खेल से संबंधित है, तो 100 मीटर बाधा दौड़ से। कौन सा पदक जीता है सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में, तो स्वर्ण पदक जीता है। एशिया में, एशिया एशियन गेम में कौन सा पदक जीता था, तो रजत पदक मतलब सिल्वर मेडल जीता था इन्होंने, ठीक है। चलिए next question, Percy Abeysekara passed away recently, he belongs to which country. देखिए पर्सी एबेसेकेरा जो है उनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस देश से थे, क्या वो श्रीलंका के थे, पाकिस्तान, इंडिया और रशिया, कहाँ के थे?
श्रीलंका, श्रीलंका कह रहे हैं, तो जो लोग श्रीलंका कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, option number 1 correct answer हो जाएगा, Sri Lanka is the correct answer. Detail में बात करेंगे तो आप देख पाएंगे in loving memory of legendary cheerleader Percy Abeysekara, ठीक है, पास अवे 1936 में इनका जन्म हुआ था, 2023 में इनका निधन हो गया है अक्टूबर में, ठीक है। तो इस इनको जो है दोस्तों यहाँ पर लोगों ने ट्रिब्यूट भी दी है, जो हमारे खिलाड़ी हैं श्रीलंका के, उन्होंने जो है इनको ट्रिब्यूट भी दिया है। तो ये कहाँ के हैं? श्रीलंका के हैं, ठीक है। कहाँ के? श्रीलंका के। श्रीलंका की अगर हम बात करें तो श्रीलंका की कैपिटल क्या है? तो जयवर्धने कोटे है। कौन सी है? जयवर्धने कोटे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि यहाँ के जो है प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो दिनेश गुरुवर्धना। कौन? दिनेश गुरुवर्धना जो हैं वो क्या थे? वो यहाँ के जो है पीएम हैं। और प्रेसिडेंट राष्ट्रपति पूछा जाएगा तो रानिल विक्रमसिंघे। कौन? रानिल विक्रमसिंघे, ठीक है, रानिल विक्रमसिंघे। और साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि श्रीलंका जो है 2022 के एशिया कप का विनर भी रहा था, एशिया कप का विनर भी रहा था श्रीलंका। हालांकि 2023 एशिया कप जो है भारत ने जीता है, लेकिन 2022 का जो है किसने जीता था? श्रीलंका ने जीता था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सड़सठवें sixty seventh national school game held at which of the following places. देखिए सड़सठवें राष्ट्रीय स्कूल खेल किस स्थान पर आयोजित हुए हैं? क्या वो जम्मू में, लद्दाख में, श्रीनगर में या फिर न्यू दिल्ली में? कहां पर हुए हैं? यहाँ पे कैसा श्रीनगर, श्रीनगर, तो जो लोग कह रहे हैं श्रीनगर उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसका उद्घाटन किसने किया था, तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं मनोज सिन्हा जी, उन्होंने इसका उद्घाटन किया था, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो अभी देखिए जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल हैं, मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जी, उन्होंने श्रीनगर के जो है कहाँ पर आ, बख्शी, क्या बख्शी स्टेडियम, बख्शी स्टेडियम में लड़कों के लिए फुटबॉल अंडर 19 और वॉलीबॉल अंडर 17 की विशेषता वाले सड़सठवें राष्ट्रीय स्कूल खेलों का उद्घाटन किया है। यह उद्घाटन जो है यूटी स्थापना दिवस के साथ हुआ है, ठीक है। यूटी मतलब यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। और इस आयोजन में कश्मीर डिवीजन के जो है 15,000 स्कूल बच्चों और देश भर के 2,000 एथलीटों ने विभिन्न खेल विषयों में भाग लिया है। इन राष्ट्रीय स्कूल खेलों की मेजबानी श्रीनगर में school games federation of India के तत्वाधान में युवा खेल और जो है खेल विभाग द्वारा की जाती है, ठीक है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? युवाओं के बीच शारीरिक शिक्षा और खेल को बढ़ावा देना, जिससे युवा एथलीटों की जो है अपने कौशल को प्रदर्शित करने और निखारने के लिए एक मंच प्रदान किया जा सके और श्रेणियों में फुटबॉल अंडर 19 और वॉलीबॉल अंडर 17 में शामिल हो सके ये, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है question, who is likely to be named the convenor of the seven member GST rate rationalisation panel. कह रहे सात सदस्यीय जीएसटी दर युक्तिकरण पैनल का संयोजक किसे नामित किया जाने की संभावना है? कृष्णा बायर गौड़ा या फिर चंद्रमा भट्टाचार्य, विजय कुमार चौधरी और सुरेश कुमार खन्ना। तो हम लोगों ने बात की थी खन्ना जी की, और खन्ना यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर में दिए गए हैं सुरेश कुमार खन्ना। तो करेक्ट आंसर कौन हो जाएंगे? Option number four Suresh Kumar Khanna ji correct answer होंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, अभी देखिए उत्तर प्रदेश फाइनेंस मिनिस्टर जो है सुरेश कुमार खन्ना, वो उन्होंने हाल ही में सात सदस्यीय जीएसटी दर युक्तिकरण पैनल के संयोजक के रूप में नियुक्त किए जाने की उम्मीद है, जो उनके राजनीतिक करियर में एक महत्वपूर्ण कदम होगा, ठीक है। पश्चिम बंगाल की वित्त मंत्री जो है चंद्रिमा भट्टाचार्य और बिहार के वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी क्रमशः अमित मित्रा और जो है तारकिशोर प्रसाद की जगह मंत्री समूह के सदस्य होंगे, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए जीएसटी की बात की गई है तो हमेशा याद रखिएगा जीएसटी जो है ये कब लागू किया गया था? 1 जुलाई 2017 को, है ना, 1 जुलाई 2017, 1 जुलाई को, इसलिए जीएसटी डे मनाया जाता है। जीएसटी का फुल फॉर्म है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। क्या है? गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है, ये याद रखिएगा। जीएसटी का उल्लेख हमारे भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में किया गया है? आर्टिकल अगर आपसे पूछेगा, अनुच्छेद पूछेगा तो अनुच्छेद याद रखिएगा ये किसमें है, तो 279 ए में, आर्टिकल 279 ए, दो सौ उन्यासी ए में है, ठीक है। अच्छा, जीएसटी के पितामह फादर कौन कहलाते हैं? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी को कहा जाता है। किसको? अटल बिहारी वाजपेयी जी को कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला question, road accident claimed dash over lives dash injured people in India in 2022 as per transport ministry report 2023। परिवहन मंत्रालय की 2023 की रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारत में सड़क दुर्घटनाओं में डैश लोगों की जान गई है और डैश लोग घायल हुए हैं। एक दशमलव छह आठ लाख, चार दशमलव चार तीन लाख, एक दशमलव सात आठ लाख और चार दशमलव चार आठ लाख, एक दशमलव आठ नौ लाख, चार दशमलव पाँच चार लाख व एक दशमलव नौ दो लाख और चार दशमलव पाँच चार लाख। क्या होगा? ए ऑप्शन कह रहे हैं कि 1.68 लाख लोगों की जान गई है और 4.43 लाख लोग जो हैं वो इंजर्ड हुए हैं, मतलब घायल हुए हैं। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन जो लोग कह रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पे हाल ही में जो है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा प्रकाशित भारत में सड़क दुर्घटनाओं पर एक वार्षिक रिपोर्ट 2022 में कहा गया है कि जो है पिछले साल या पिछले वर्ष में सड़क दुर्घटनाओं में वृद्धि वृद्धि हुई है। इसके परिणाम स्वरूप जो है 1.68 लाख से अधिक मौतें हुई हैं और 4.43 लाख से अधिक जो है लोग घायल हुए हैं। रिपोर्ट पिछले वर्ष 2021 की तुलना में 2022 में सड़क दुर्घटनाओं की संख्या जो है 11 लगभग 12 प्रतिशत की जो है उल्लेखनीय वृद्धि दर्शाती है, ठीक है। मतलब जो 2021 में एक्सीडेंट हुए थे उससे ज्यादा जो है 2022 में हुए हैं, वो भी कितने परसेंट ज्यादा, 12% ज्यादा, ठीक है। और 2021 की तुलना में 2022 में सड़क दुर्घटनाओं के कारण होने वाली मौतें जो हैं 9.4% हुई हैं। मतलब जो है दोस्तों मौतें कितनी ज्यादा बढ़ गई हैं, तो 9.4% से ज्यादा बढ़ गई हैं एज कंपेयर टू 2021, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, sixth session of the International Solar Alliance Assembly held at New Delhi, where is the headquarter of ISA? कह रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा का जो है छठा सत्र नई दिल्ली में आयोजित हुआ है, आईएसए का मुख्यालय कहाँ है? क्या ये गुरुग्राम में है, पेरिस में है, न्यूयॉर्क में है या फिर न्यू दिल्ली में? सभी लोग बताएंगे। यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं गुरुग्राम गुरुग्राम, तो उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number one correct answer हो जाएगा, गुरुग्राम में हुआ है, ठीक है। डिटेल में बात करते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय और जो है सॉरी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जिसको हम लोग कहते हैं आईएसए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, उनका जो है दोस्तों अभी हाल ही में असेंबली का छठा सत्र, छठा सत्र मलावी, फिजी, सेशेल्स और जो है दोस्तों यहाँ पे आ, किशीबाती के सॉरी किरीबाती में जो है आ, चार प्रदर्शन परियोजनाओं के उद्घाटन के साथ नई दिल्ली में शुरू हुआ है। इन परियोजनाओं को जो है उद्देश्य सौर ऊर्जा जो है समाधानों की व्यवहारिकता और प्रभावशाली शीलता को जो है प्रदर्शित करता है। देखिए आईएसए की शुरुआत तब की गई थी जब यहाँ पर आ, कुछ आइडियाज आए थे कि जो इक्वेटर वाला पार्ट है यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है रेस पड़ती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में जो है सनलाइट सबसे ज्यादा पड़ती है, जिसके हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, एनर्जी को जो है जनरेट कर सकते हैं with the help of solar light. और तब से जाके जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में जो देश हैं वो इसके मेंबर बनते गए। और हमारे यहाँ एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय जो है दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन का जो है हेडक्वार्टर है और वो है international solar alliance, headquarter Gurugram में, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। आईएसए की छठी सभा जो है आईएसए पहलों पर चर्चा की जाएगी जो दुनिया भर में ऊर्जा पहुंच, ऊर्जा सुरक्षा और ऊर्जा संक्रमण को प्रभावित करती है, ठीक है, तो याद रखिएगा। आगे बात करते हैं अगला question, who among the following is a part of the international jury for the 54th IFFI? निम्नलिखित में से कौन जो है चौवनवें international film festival of India के लिए जूरी का हिस्सा है? Christopher Nolan, Shekhar Kapur, Steven Spielberg और क्विंटिन टैरेंटिनो। यहां पर कह रहे सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, ठीक है। तो करेक्ट आंसर जो लोग ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं ना उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा शेखर कपूर जो होंगे जूरी मेंबर होंगे इसके, ये याद रखिए कौन, शेखर कपूर, ठीक है। थोड़ा डिटेल में बात करते हैं तो देखिए चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जिसको हम लोग कहते हैं international film festival of India, उन्होंने अपनी अंतर्राष्ट्रीय जूरी बनाने के लिए जो है दुनिया भर में एक प्रसिद्ध फिल्म निर्माताओं या फिर हम कहें छायाकारों और फिल्म निर्माताओं को जो है आमंत्रित किया है।
अंतर्राष्ट्रीय जूरी के सदस्यों में शेखर कपूर, जोस लुइस, देखिए अब नाम देख लीजिए जूरी के कौन कौन है, Shekhar Kapur, Jose Luis Alcaine, Jerome Pollard, Catherine Dussault और हेलेन लीक जैसे उद्योग दिग्गज शामिल हैं। इस वर्ष के इफी को जो है 105 देशों से रिकॉर्ड तोड़ 2926 प्रविष्टियां प्राप्त हुई हैं, जो महत्वपूर्ण वैश्विक भागीदारी का एक संकेत है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये इफी कहां पर होगा? गोवा में आयोजित किया जाएगा नवंबर 20 से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ओ हो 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 दोस्तों, यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने दोस्तों वो सारे न्यूज़ को किया है कवर जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। शुरुआत की थी हम लोगों ने महत्वपूर्ण दिन से, उसके बाद हम लोगों ने बात की थी प्रीवियस डे के क्वेश्चन के रिवीजन की और प्रीवियस डे के क्वेश्चन का होमवर्क देखा था। Top five news of the day, important headline, headline के ऊपर क्विजेस विद ऑल डिटेल और कुछ स्टैटिक फैक्ट्स के साथ हमने इसको कंप्लीट किया है। और आज का होमवर्क आपके लिए ये है, which is India's first satellite based gigabit internet service. ठीक है, भारत की जो है पहली उपग्रह आधारित गीगाबिट इंटरनेट सेवा कौन सी है, ये आपको होमवर्क के रूप में बताना है कमेंट बॉक्स में क्लास के बाद में। ठीक है, और इस क्लास की पीडीएफ कहां पर मिलेगी? टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे कैसे मिलेगी? आपको टेलीग्राम पे जाना है और वहां पे सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook. ठीक है, वहां पे आपको यूट्यूब सेशंस के अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशन होते हैं, इंटरेक्शन होता है, तो आप मेरे साथ इंटरेक्ट भी कर सकते हैं। मैं लिंक आपके साथ शेयर कर देता हूं, ये रहा आप लोगों के लिए लिंक, जिस लिंक से आप लोग आसानी से जो है ग्रुप में जुड़ सकते हैं और पीडीएफ जो है कलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने लिंक जो है आपके लाइव चैट पे दे दिया है और ये लिंक जो है कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। अब चलिए देखते हैं किस तरीके से आप लोग करंट अफेयर का प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं यूट्यूब पर। सिंपली आपको क्या करना है, यूट्यूब पे जाना है और यूट्यूब पे जाने के बाद जिस चैनल पर अभी आप लोग हो, super coaching SSC railway by testbook channel, उसी पर हम लोग जाएंगे। और वहां पे जाने के बाद जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करोगे ना, थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे, आपको प्लेलिस्ट मिलेगा daily current affair, today's current affair by testbook. ठीक है, यहाँ पे देखिए ये कल की क्लास है, परसों की क्लास है, यहाँ पे डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे सुबह छह से सात बजे, सोमवार से शुक्रवार छह से सात बजे आप मेरे साथ यहाँ पे जुड़ सकते हैं। और अगर आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो दिल्ली पुलिस के लिए देखिए यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। ठीक है, जो कि सुबह क्लास होती है सवा सात से आठ बजे, सोमवार से शुक्रवार सवा सात से आठ बजे आप मेरे साथ यहाँ पर भी जुड़ सकते हैं। अब देखिए कल के क्वेश्चन के पहले आंसर देख लेते हैं, कल किन लोगों ने आंसर किए थे। ठीक है, आपको डेली आंसर करना है जिससे आपका रिवीजन भी होता रहेगा। आ, सबसे पहले तो सेशन को जिन्होंने अभी लाइक नहीं किया इस सेशन को फटाफट से लाइक और शेयर कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए आंसर सबसे पहले मिल रहा है आर्टिस्ट आरटी का। इन्होंने बताया है कि पहला जी ट्वेंटी समिट हुआ था वॉशिंगटन डीसी में, जो कि यूएसए नवंबर 14 और 15 2008 में, मतलब 2008 में पहली बार जो है जी ट्वेंटी का जो है मीटिंग हुई थी, कहाँ पे, वॉशिंगटन डीसी में। ठीक है, और फिर उन्होंने बताया है मैस्कट जो है सड़सठवें राष्ट्रीय खेल का, उसका नाम है मोगा। मोगा कल हम लोगों ने बात की थी कि सड़सठ सॉरी सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल जो चल रहा है उसका मैस्कट शुभांकर क्या है, तो मोगा है। The word Moga comes from the Konkani language means love, ठीक है, बहुत बढ़िया। हीरालाल चौधरी और अरुण कृष्ण जो है यहाँ पे Krishnan are also known as the father of the blue revolution in India. The blue revolution is launched India during the seventh five year plan. The goal of the blue revolution was to develop, manage to promote fisheries, ठीक है, मछली पालन को जो है दोस्तों यहाँ पे प्रमोट करना है, ठीक है, ये सब मैनेज करना है और डेवलप करना है, ये इसका उद्देश्य था, ठीक है। तो सर आईबी के लिए क्लास करवा दीजिए। आर्टिस्ट आर्टी आईबी के लिए क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं, अगर आपने नहीं देखा होगा तो testbook के इसी जो है चैनल पे आप एक बार एक्सप्लोर करिए, आपको सारी आईबी की क्लासेस मिल जाएंगी। जीके की भी चल रही है, मैथ्स की भी चल रही है, सारी क्लासेस चल रही है, तो आप उसको प्लीज़ चेक करिए और डेली चल रही हैं ये क्लासेस, ठीक है। और देखिए लाइक भी इनको आंसर को मिला है। फिर यहाँ पे देखिए आंसर किया आशीर्वाद मोहंती जी ने, बहुत अच्छे से भी इन्होंने भी आंसर किया है। जी ट्वेंटी समिट दो हज़ार आठ में हुई पहली बार, मैस्कट जो है यहाँ पे मोगा है, हीरालाल चौधरी जो है उनको फादर कहा जाता है, ठीक है। तोरशा जी ने आंसर किया है the first G twenty leader meeting was November दो हज़ार आठ Washington DC, official mascot जो है मोगा है, हीरालाल चौधरी एंड डॉक्टर अरुण कृष्णन। फिर उसके बाद यहाँ पर करण भट्ट जी ने आंसर किया है, then Megha मंडल जी ने आंसर किया है, बहुत ही बढ़िया। और फिर उसके बाद आंसर किया है अम, अमित नीलकंठ जी ने आंसर किया है, बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने देखिए आंसर किया है, ठीक है। हीरालाल चौधरी, अरुण कृष्णन, ठीक है, इट्स गोल्ड, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। फिर उसके बाद आंसर किया गया है यहाँ पे अरित्री मैती जी के द्वारा किया गया है, बहुत ही बढ़िया अरित्री मैती जी। फिर यहाँ पर पीयूष गोयल जी, पीयूष क्या है, पीयूष गायकवाड़ जी ने आंसर किया है। Then Vimal Sharma ji ने आंसर किया है, हीरालाल चौधरी, ठीक है, बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद यहाँ पर आंसर किया गया है असीम जी के द्वारा, बहुत ही बढ़िया असीम, thank you Chitranjan जी। फिर यहाँ पे वैष्णवी जी ने कहा है thank you so much, thank you Vaishnavi ji. और फिर उसके बाद यहाँ पे ज्योति जी ने आंसर किया है। इसी तरीके से डेली आंसर करना है और प्लीज़ जिसके आंसर अच्छे होते हैं, जिसके आंसर से आपको कुछ सीखने को मिलता है, प्लीज़ उनके आंसर को लाइक जरूर किया करिए, सो that कि वो भी यहाँ पे मोटिवेट होकर और अच्छे से आंसर लिखें और आपको और भी चीज़ें सीखने को मिले, ठीक है। अच्छा, जो लोग कह रहे हैं कोर्स अवेल के लिए, कोर्स अवेल के लिए देखिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है SSC SuperCoaching की, आपको इसको क्लिक करना है। आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं एसएससी सीजीएल की, सीएचएसएल की, सीपीओ की, जीडी की, एमटीएस की, तो आप जुड़ सकते हैं सुपर पैक पे, जहां पर आपको लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस दोनों मिलती हैं, जिससे आप लोग अपने डाउट को भी क्लियर कर सकते हो। साथ में आपको मिलता है यहाँ पे दोस्तों साठ से भी ज़्यादा दोस्तों कोर्सेस, ठीक है, मिलते हैं मॉक टेस्ट जिससे आप लोग अपने प्रैक्टिस कर सकते हैं, और मिलते हैं आपको पीडीएफ जिससे आप रिवीजन कर सकते हैं। साथ में होता है यहाँ पर पास प्रो जिससे आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और जो है दोस्तों साथ में आप लोग लगा सकते हैं यहाँ पे, आ, यहाँ पे लाइव मॉक टेस्ट, ठीक है। अब सिर्फ आपको क्या करना होता है, यहाँ पर आप जाएंगे, सिक्स मंथ का सुपर पैक देखिए पाँच सौ छप्पन में है, इसको अप्लाई कूपन कोड कर दीजिएगा। अप्लाई कूपन कोड जैसे गौरव एम इसमें ऑलरेडी अप्लाइड है, नहीं अप्लाइड रहेगा तो देखिए अप्लाई कूपन कोड में Gaurav M G A U R A V M mention करिएगा और अप्लाई क्लिक करिएगा तो यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है।
चलिए तो दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, फटाफट से बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलेगा मेरे साथ सवा सात बजे से आठ बजे यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम लोग करेंगे जीके जीएस के सवाल फॉर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल और दिल्ली पुलिस एमटीएस के लिए। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।